है। The safe bearing capacity at 1 metre below the ground surface, Q safe आपसे पूछा था, तो क्यू सेफ का फॉर्मूला होता है Q net safe plus gamma D F, और क्यू नेट सेफ होता है net ultimate upon factor of safety plus gamma D F. तो सब कुछ इस सवाल में दिया था, नेट अल्टीमेट दिया था, फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया था, गामा दिया है, डेप्थ ऑफ फाउंडेशन दी है, वैल्यू रख के आंसर आ जाएगा और सभी का आंसर आ भी गया था 11.7 ton per metre square. Very good. ठीक है, चलिए फिर इसी के बाद अगले सवाल से स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन <clears throat> जल्दी से पढ़िए और जल्दी से कीजिए। दिलीप आजकल वैसे तो खतरनाक फॉर्म में है, बस यह है कि जरा इसे अपना सिली मिस्टेक से वर्कआउट करना है। हाँ, आज सॉइल ही सॉइल होगा क्योंकि सॉइल में मैंने फिर अब कुछ चैप्टर्स और बढ़ा लिए हैं, जैसे stability of soil, vertical stresses, effective stress, exploration of soil, foundation के अलावा और भी चैप्टर्स के क्वेश्चन है एंड में, ठीक है, और भी क्वेश्चन हैं। ठीक है, चलिए मेघा जी यही करना है, जितने आप क्वेश्चन करेंगे, जितने आप क्वेश्चन करेंगे उतना अच्छा होता जाएगा। If width of a square footing resting on clay, resting on clay, ठीक है, इसका मतलब depth of foundation is zero, is doubled convert to original footing, ultimate bearing capacity will be increase by, सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है जीरो परसेंट। क्यों? क्योंकि क्यू यू बराबर होता है C N C plus gamma D F N Q plus आपका क्या होता था half gamma B N gamma. अब क्ले के लिए basically this N gamma is zero, तो ये वाली टर्म जीरो हो गई, ठीक है, और बाकी बची ये दोनों टर्म, इन दोनों टर्म में आप देख रहे हैं कि फुटिंग का साइज कहीं नहीं आ रहा, ठीक है, कहीं नहीं आ रहा, तो इस वजह से क्या रहेगा, ये फुटिंग के साइज से इंडिपेंडेंट रहेगा क्ले पर, ठीक है। तो क्ले की जो बियरिंग कैपेसिटी होती है वो फुटिंग के साइज से इंडिपेंडेंट होती है, ठीक है, इंडिपेंडेंट होती है। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा मैं जी फर्स्ट टाइम अटेंड कर रहे हैं क्यूआरपी, बढ़िया, डेली लाइव अटेंड क्या कीजिए। अगला सवाल, A purely cohesive soil, purely cohesive soil है, tested by unconfined compression test. The mean unconfined compression strength was obtained as 50 kilonewton per square meter. ठीक है, पर स्क्वायर मीटर। आंसर भी दे दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी सब लोग। <laughs> ठीक है, तो क्यू यू क्योंकि आपको 50 दे रखा है यहाँ पर, तो यहाँ से जो सी की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी 25। The net ultimate bearing capacity of the soil adopting Terzaghi's concept will be. तो बेसिकली क्या होता है, अगर मैं सेम फॉर्मूला यूज करूंगा तो C N C plus gamma D F N Q plus half gamma B N gamma, तो क्ले के लिए ये वाली टर्म तो वैसे ही जीरो हो गई, वैसे ही जीरो हो गई। और यहाँ पर बात की नेट अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी की, यहाँ पर बात की उसने नेट अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी, तो नेट के लिए क्या होगा, यहाँ पर जब हम लोग नेट अल्टीमेट लिखेंगे तो ये हो जाएगा C N C plus gamma D F N Q minus gamma D F. अब बेसिकली क्या होता है कि जब हम लोग नेट की बात करते हैं तो एन क्यू की वैल्यू क्या होती है, क्ले के लिए वन होती है, तो ये वाली टर्म भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इसका मतलब शॉर्टकट ये निकल कर आ गया कि अगर आपसे नेट अल्टीमेट पूछे तो केवल सी एन सी कर देना है, केवल क्या कर देना है, सी एन सी। एन सी की वैल्यू 5.7 दे रखी है, सी की वैल्यू वहां आ गई, तो 25 इंटू फाइव पॉइंट सेवन करना है और कुछ भी नहीं करना। ठीक है, तो जिन्होंने किसी ने ग्रुप में पूछा था ये शाम में ही सॉल्व किया, अच्छा वेरी गुड, मैं वही कहूँ ये सब बड़े खटाखट आंसर के दे रहे हैं। तो आगे से क्या होगा, आगे से आप ये शॉर्टकट फॉर्मूला बना सकते हो इस क्वेश्चन के लिए। शॉर्टकट, शॉर्टकट सीधे सीधे है क्यू नेट अल्टीमेट बराबर सी एन सी, बस बाकी सवाल पढ़ना ही नहीं। अगर क्ले है तो क्ले के लिए, क्ले के लिए क्यू नेट अल्टीमेट बराबर सी एन सी। बिल्कुल मयंक जी, हमेशा टर्जागी का जो फॉर्मूला है जब कुछ नहीं दिया होता तो हमेशा आप स्टिफ फुटिंग के लिए लगाते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो आप ये फॉर्मूला डायरेक्टली याद कर लीजिए, नेट अल्टीमेट फॉर क्ले सी एन सी। तो इससे क्या होगा, एग्जाम में सोचने में समय नहीं लगेगा, तुरंत आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो आंसर कितना आ रहा है आप लोगों का, 142.5 आ रहा है। ठीक है, ये हो गया। चलिए अगला सवाल, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन, आज ये लाइव वॉचिंग मेरे में 33 क्यों शो कर रहा है? लाइव वॉचिंग इतना कम क्यों शो कर रहा है? नहीं अच्छा लाइव वॉचिंग ज़्यादा है लेकिन शो कम कर रहा था, अभी ठीक है। वही सोचा बच्चे कहाँ चले गए। For local shear, local shear failure के लिए फाई की वैल्यू क्या होती है आपके पास? Less than 28 degree, less than 28 degree, very good. अगला सवाल, अगला सवाल, the net ultimate bearing capacity of a purely cohesive soil. एक प्योरली कोहेसिव सॉइल की नेट अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी की बात कर रहा है, बात कर रहा है। तो अभी हमने पढ़ा था Q net ultimate is equals to Q net ultimate is equals to C N C. तो इसमें ना तो डेप्थ आ रही है और ना ही विड्थ आ रही है, इसका मतलब क्या हो गया, दोनों से इंडिपेंडेंट हो गया, is independent of both the width and depth of the footing. तो अभी पिछले सवाल से हमें इस सवाल में भी क्या मिल गई, हेल्प मिल गई, है ना। लास्ट वाले क्वेश्चन ने यहाँ पर हेल्प कर दी। अगला क्वेश्चन, यशवंत जी 15 मई तक का वेट कीजिए, 15 मई तक सुन रहे हैं, बाकी देखिए मई में क्या होता है। हाँ भैया अटेंडेंस लगाते रहिए अपनी। Terzaghi's bearing capacity factors NC, NQ, N gamma are functions of angle of shearing resistance of the soil only. ठीक है, केवल फाइव पर डिपेंड करते हैं ये। अगला सवाल, अगला सवाल, in a plate load test on a sandy soil the test plate of 60 centimeter by 60 centimeter undergoes a settlement of 5 mm at a pressure of 12 into 10 is to power 5 Newton per meter square. What will be the expected settlement of 3 by 3 meter footing under the same pressure? तो सॉइल कैसी है? सैंडी सॉइल है, सैंडी सॉइल है, ठीक है भाई। तो settlement of foundation upon settlement of plate sandy soil के लिए क्या फॉर्मूला होता है? Width of foundation upon width of plate into Width of place plate plus zero point three upon width of foundation plus zero point three, ठीक है, नाइन आ रहा है, वेरी गुड। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सेटलमेंट ऑफ प्लेट आपको दे रखा है कितना, फाइव एम एम, पाँच एम एम दिया है, पाँच एम एम दिया है। फाउंडेशन का सेटलमेंट फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पर याद रखिएगा जो ये विड्थ होती है मीटर में होती है, विड्थ किस में होनी चाहिए, मीटर में, मीटर में। तो विड्थ ऑफ फाउंडेशन तो ठीक है थ्री मीटर, थ्री मीटर है, प्लेट कितना है सिक्सटी सेंटीमीटर, तो उसको कितना रखिएगा जीरो पॉइंट सिक्स, कितना रखेंगे जीरो पॉइंट सिक्स। वैल्यू रखो आंसर पाओ, वैल्यू रखो आंसर पाओ। सभी का आ रहा है nine M M will be the answer, ठीक है। लेफ्ट साइड डायमेंशन लेस है, इसलिए इसको आपने, इसको आपने यूनिट चेंज करने की जरूरत नहीं है। राइट साइड भी आपकी डायमेंशन लेस है, केवल सबको मीटर में रखना है। जो यूनिट प्लेट के सेटलमेंट की होगी उसी यूनिट में आपका सेटल फाउंडेशन का सेटलमेंट आएगा, ठीक है। ये टूटी फूटी जिंदगी ने अपना असली नाम रख लिया क्या? शुभम चौहान आप ही है ना, डीपी से लग रहा है। चलो अगला सवाल, for determining the ultimate bearing capacity of soil the recommended size of a square bearing plate to be used in plate load test should be thirty to seventy five centimetre square with a minimum thickness of. ठीक है, चलो अच्छा किया तुमने नाम बदल लिया, नाम बदलने वाला असली नाम लिया है, ठीक है। तो प्लेट लोड टेस्ट में हम जो प्लेट यूज करते हैं उसकी मिनिमम थिकनेस कितनी होती है, तो ट्वेंटी फाइव एम एम, ठीक है। चलिए अगला सवाल, पहले सवाल पढ़ लो फिर ऑप्शन दिखा देंगे, पहले सवाल पढ़ लीजिए फिर ऑप्शन देख लेंगे। सत्येंद्र करदम, करदम महाराष्ट्र से हैं आप भैया, करदम जी, ये सरनेम बड़ा सुना सुना से। चलिए वेलकम है आपका।
Two footings, one circular and the other square are found on the surface. Two footings, one circular and the other square are founded on the surface of purely cohesionless soil. Purely cohesionless soil. Diameter of the circular footing and width of square footing is the same. Ratio of ultimate bearing capacity of circular to square footing. तो देखिए भैया क्यू यू अभी आपने पढ़ा था, क्या था, C N C plus gamma D F N Q plus half gamma B, half gamma B N gamma. ये फॉर्मूला होता था इस किसके लिए आपका, स्ट्रिप फुटिंग के लिए। जब आप इससे क्या बनाते थे, स्क्वायर फुटिंग बनाते थे, स्क्वायर, तो ये हो जाता था 1.3 सी एन सी या ठीक है, या एक काम करें पूरा फॉर्मूला लिखने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि कोहेशन लेस सॉइल है तो पहली टर्म जीरो हो जाएगी और सरफेस पर है तो सेकंड टर्म जीरो हो जाएगी आपके पास, केवल थर्ड टर्म में चेंजेस आएंगे। तो स्क्वायर के लिए जो थर्ड टर्म होती थी यहाँ 0.5 की जगह हो जाता था 0.4 गामा बी एन गामा, और सर्कुलर के लिए जो थर्ड टर्म होती थी वो होती थी 0.3 गामा बी एन गामा। तो ये टर्म आपकी कैंसिल हो जाएंगी, आंसर आएगा four by three. Four by three क्या पूछा है हमसे, एक minute, bearing capacity of circular to square, circular पहले स्क्वायर बाद में, तो उल्टा कर दो थ्री बाई फोर। ये भी पढ़ना है जरूर सवाल में कि सर्कुलर टू स्क्वायर पूछा है, यहाँ पे फॉर्मूला तो हमने वैसे बनाया तो ऊपर स्क्वायर लिखा था नीचे सर्कुलर, लेकिन सवाल में जो पढ़ा है उसको देखना है आपने, तो उसके हिसाब से आपका आंसर उल्टा हो जाएगा three by four, seventy five percent, ठीक है, सेवेंटी फाइव परसेंट। बाकी आपको मालूम है यहाँ पर कितना होता था, one point three C N C हो जाता था, ये टर्म आपकी एज इट इज रहती थी, ठीक है। तो पूरा इक्वेशन लिखने की जरूरत नहीं है, पूरा इक्वेशन लिखने की जरूरत नहीं है, ये दोनों टर्म जीरो हो जाएंगी क्योंकि कोहेशन लेस सॉइल है, ये खत्म हो गया, सरफेस पर है तो डी एफ जीरो हो गया, केवल लास्ट टर्म में चेंजेस देखना है तो उसे आप डायरेक्टली कर सकते हो। और सबसे बढ़िया इसको रट्टा मार लो कि सेम डायामीटर, मतलब अगर सर्कुलर फुटिंग का डायामीटर स्क्वायर के साइड के बराबर हो तो सर्कुलर की जो बियरिंग कैपेसिटी होती है वो स्क्वायर की 75% होती है, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल बेटा अनुज जी, सरफेस फुटिंग है, सरफेस पर है, तो बेटा जब सरफेस पर होगी तो डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कितना लोगे, जीरो लोगे। फुटिंग इज एट सरफेस, कुछ नहीं, आपकी कैलकुलेशन आसान करने के लिए उसने दिया है डेटा, ठीक है, आसान करने के लिए दिया है। अगला सवाल, for a purely cohesive soil the bearing capacity at ground surface for a circular footing as per Terzaghi's analysis will be.
हाँ जी, for a purely cohesive soil the bearing capacity at ground surface, ठीक है, तो ठीक याद रखिएगा क्यू यू बराबर C N C plus gamma D F N Q plus half gamma B N gamma. ये किसके लिए था? ये किसके लिए था आपका? स्ट्रिप फुटिंग के लिए। बट फुटिंग कैसी है? सर्कुलर है, तो चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है। लेकिन सॉइल कैसी है आपके पास? कोहेसिव, प्योरली कोहेसिव, तो ये टर्म आपके पास जीरो हो गई। सरफेस पर है क्या? सरफेस पर है, तो ये टर्म भी आपके पास जीरो हो गई। तो आपको बाद के दो टर्म की टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। क्यू यू बराबर क्या रहेगा? 1.3 सी एन सी। क्या बचेगा? 1.3 सी एन सी बचेगा सर्कुलर के लिए, सर्कुलर फुटिंग के लिए। तो ये रहेगा 1.3 सी, और एन सी की वैल्यू कितनी होती है? 5.7। क्ले के लिए एन सी 5.7, एन क्यू की वैल्यू 1 और एन गामा की वैल्यू 0। ये क्ले के लिए वैल्यूज होती हैं, आपको याद होनी चाहिए। तो भैया 1.3 इंटू फाइव पॉइंट सेवन कर दो, आपका आंसर कितना आ रहा है? 7.41, 7.41, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब। बट ये ऑप्शन में नहीं है, तो क्या करें फिर? सी लगा दें या डी लगा दें? तो सी मत लगाइएगा 7.2, जो नन ऑफ दीज है तो नन ऑफ दीज पर लगाइए, नन ऑफ दीज है तो नन ऑफ दीज पर लगाइए। अगला सवाल, अगला सवाल, according to Skempton's formula for a surface footing of square shape, the net ultimate <clears throat> bearing capacity on a purely cohesive soil of, तो आपको मालूम है क्यू नेट अल्टीमेट हमें क्या मिल, कितना मिलता था? C N C, C N C, जहां एन सी की वैल्यू क्या होती थी? Six into one plus zero point two depth of foundation upon B. फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। According to Skempton's formula for a surface footing, surface footing के लिए डी एफ कितना हो जाएगा? जीरो। तो एन सी की वैल्यू कितनी आ गई? 6। तो क्यू एन ई क्या हो जाएगा? सिक्स सी। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका इसका? बी हो जाएगा क्या? बिल्कुल सही जवाब, सही आ रहा आपका। अभिषेक कौशिक जी बिल्कुल कोशिश करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा समय निकालना पड़ेगा उसका, पहले खुद सीखना पड़ेगा क्योंकि मेरी खुद की कैलकुलेशन बहुत ख़राब है। तो पहले मैं अपनी कैलकुलेशन सुधार लूँ, फिर आप लोगों की कैलकुलेशन सुधरवाता हूँ।
The floating foundation is one in which, floating foundation भूल गया है तुक्का आजमा रहे तो मैडम पढ़ाई कीजिए, रिवाइज कीजिए, भूलने से काम नहीं चलेगा। और सॉइल को रिवाइज करने का तो खूब खूब टाइम मिला आप लोगों को। तो फ्लोटिंग फाउंडेशन का मतलब ये होता है, जनरली राफ्ट में ये कॉन्सेप्ट होता है, और जहाँ पर बेसमेंट होता है वहाँ पर जब बेसमेंट बनाते हैं तो मान लीजिए यहाँ पर पहले क्या था, सॉइल भरी हुई थी, पहले यहाँ पर क्या भरी हुई थी, सॉइल भरी हुई थी। तो सॉइल की वजह से यहाँ पर कुछ प्रेशर लग रहा होगा इस नीचे की सॉइल पर, तो आपने क्या किया, इस सॉइल को यहाँ से हटाया और इसकी जगह पर क्या कर दिया आपने, एक राफ्ट बना दी। क्या बना दी, राफ्ट बना दी, राफ्ट। अब इस राफ्ट की वजह से, पहले सॉइल की वजह से यहां पर जो प्रेशर था वो गामा डीएफ था, अब आपने सॉइल हटा दी और राफ्ट का जो लोड है वो इस तरीके से लग रहा है कि बाद में भी यहां पर जो प्रेशर लग रहा है वो गामा डीएफ ही लग रहा है। तो बेटा नेट प्रेशर कितना हो जाएगा, नेट नेट हो जाएगा जीरो, ठीक है, कितना हो गया नेट सॉइल प्रेशर क्या हो गया, जीरो। तो इस तरह से राफ्ट को कोई रिएक्शन नहीं मिलेगी, समझ रहे हैं। तो इसको हम बोलते हैं फ्लोटिंग का कॉन्सेप्ट आ गया ये, the net soil pressure beneath the foundation structure is zero. Next question, हाँ फ्लोटिंग फाउंडेशन जितनी मिट्टी निकलती है उतना ही प्रेशर, वेरी गुड। यही होता है तरीका पढ़ने का, अपना सिंपल सिंपल चीजें सिंपल लैंग्वेज में याद रखो, बढ़िया। मिट्टी हटाई, मिट्टी के जगह फाउंडेशन बनाई। According to IS code allowable settlement of raft foundation और सैंड, तो 40 mm से 65 mm तक अलाउ होता है इस पर। ये टेबल आप बना लेंगे, बहुत बार क्वेश्चन आता है इसमें एज पर आईएस रिकमेंडेशन। पहले ठीक है, सैंड के लिए isolated foundation, raft foundation, isolated के लिए 40 mm maximum settlement, maximum differential settlement. जब आजू बाजू की सेटलमेंट जो कॉलम होंगे उनकी जो फिटिंग फुटिंग होंगी उनमें डिफरेंशियल, दोनों के सेटलमेंट का जो डिफरेंस है वो 25 mm से ज़्यादा ना हो, ठीक है। राफ्ट के केस में डिफरेंशियल सेटलमेंट 25 ही है, लेकिन ये 40 से 65 होता है। किले में रिलेटिवली ये सेटलमेंट थोड़ा सा ज़्यादा दे देते हैं, आइसोलेटेड में 40 से बढ़कर पैंसठ हो जाता है, राफ्ट में ये पैंसठ से 100 हो जाता है, यहाँ पर ये 25 से बढ़कर 40 हो जाता है। बिल्कुल याद करनी होगी क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है, बिल्कुल आपको याद करनी पड़ेगी, ठीक है। अगला सवाल, मैंने आपको बोला आप एक अलग कॉपी बनाओगे, एक नोटबुक बनाओगे, उसमें आप वो सारी टेबल, फॉर्मूले, कॉन्सेप्ट्स आपको लिखने हैं जो आप क्वेश्चन से सीख रहे हो। फॉर एग्जाम्पल अभी हमने देखा था कि क्यू नेट अल्टीमेट क्ले के लिए कितना था, सी एन सी था। सरफेस पर फुटिंग है क्ले के लिए तो क्यू अल्टीमेट सी एन सी था। तो ये ऐसे कुछ शॉर्टकट कॉन्सेप्ट आपके बन जाएंगे कि एग्जाम में आपका टाइम बहुत सेव हो जाएगा, ठीक है। सौरभ पी डब्ल्यू I sir मेरी शादी है सात मई को, भाई congratulation P W I ji, पीवे inspector. The maximum differential settlement in isolated footing, maximum differential settlement in isolated footing on sandy soil. तब ये क्या देखा था, चाहे सैंड पर आइसोलेटेड हो चाहे राफ्ट हो, दोनों के लिए कितना था, पच्चीस एम एम था, पच्चीस एम एम था। और किले के लिए सेम चीज कितनी थी, चालीस एम एम थी, ठीक है। तो चालीस एम एम किले के लिए, सैंड के लिए पच्चीस एम एम। पी डब्ल्यू I ये अपने स्टाफ के हैं <laughs> क्योंकि पीवे में जो होते हैं उनको पी डब्ल्यू I बोलते हैं, पीवे इंस्पेक्टर। सब इनवाइटेड है, लेकिन जाना मत। <laughs> कोरोना का टेस्ट करा के आओगे तभी एंट्री मिलेगी। मध्यम मान कह रहे हैं दिलीप, प्रज्ञा सिंह, नेहा शर्मा, इन तीनों के आंसर अगर मैच हो जाए तो वो मोस्टली सही ही होता है। अपना भी नाम मिलाओ भैया इसके अंदर, अपना भी नाम लाओ। अब तो खैर और बहुत बच्चे मेहनत कर रहे हैं, मयंक हैं, स्पर्श हैं, जगन्नाथ चौधरी। <laughs> चलिए अगला सवाल कीजिए भाई जल्दी से। आप footing two metre by one metre exerts a uniform pressure of 150 kilonewton per metre square on this soil. Mirzapur आना है। <laughs> चलिए, तो एक फुटिंग है आपके पास टू मीटर बाई वन मीटर की, ये टू मीटर है और ये वन मीटर है, ठीक है। और इस पर कुछ लोड लग रहा है जिसकी वजह से 150 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का क्या है, प्रेशर है सॉइल पर। Assuming a load dispersion of two vertical to one horizontal, यहां से क्या हो रहा है आपका, इस तरह से लोड डिस्पर्जन हो रहा है एक बड़े एरिया पर, एक बड़े एरिया पर लोड डिस्पर्जन हो रहा है। और लोड डिस्पर्जन क्या बोला है आपका, two vertical to one horizontal, two vertical one horizontal, दो वर्टिकल नीचे जाओगे तो वन हॉरिजॉन्टल जाओगे। The average vertical stress in kilonewton per metre square at one metre below the surface footing, तो ये आपको दे रखा है कितना, वन मीटर। तो एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पर जो लोड है वो एक बड़े एरिया पर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो पहले तो सोचो लोड कितना है, तो बेटा यहाँ पर जो लोड होगा वो कितना होगा, दिस 150 का प्रेशर इंटू ये वाला एरिया, और ये एरिया कितना होगा टू इंटू वन टू, तो लोड बेसिकली कितना हो गया 300। तो आपका जो लोड हो गया वो सीधे सीधे कितना हो गया 300 किलो न्यूटन हो गया। अब आपने जो बेस का एरिया निकालना है वो देखिए। तो एक बात बताओ, अगर मैं एक मीटर नीचे जा रहा हूं, ठीक है, तो दो वर्टिकल पे वन हॉरिजॉन्टल है, तो एक वर्टिकल पर हॉरिजॉन्टल कितना होगा 0.5 होगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये x है और अगर ये एक मीटर है और ये अगर आपके पास टू इज टू वन का स्लोप है तो ये कितना होगा 0.5 0.5। तो यानी कि जो बॉटम की डायमेंशन होगी वो कितनी होगी x प्लस वन होगी। बॉटम की डायमेंशन कितनी होगी x प्लस वन। तो लंबाई कितनी हो जाएगी फुटिंग की, लंबाई हो जाएगी आपके पास टू प्लस वन थ्री, लंबाई हो जाएगी टू प्लस वन थ्री, और चौड़ाई कितनी हो जाएगी वन प्लस वन टू। तो एरिया कितना हो जाएगा तीन दूनी छह, तो प्रेशर कितना हो जाएगा सिग्मा, लोड कितना निकाला हमने, लोड निकाला 300, तो तीन सौ बटे छह पचास, बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का, ठीक है, पचास फिफ्टी, ठीक है। देखो भैया जिनको आर के सिंह जी बेटा एट्टी नहीं होगा, जिनको नहीं आ रहा है आपको खुद पूछना पड़ेगा। अब यहाँ पर ये बाकी बच्चे फटाफट आंसर दे रहे हैं तो उन्होंने कर रखा है, उनको आता है, जिनको नहीं आता है वो पूछ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, ठीक है। मुझे तो सबके हिसाब से चलना है, ठीक है। तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला भी लगा सकते हैं और नहीं तो ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने कहा इस वाले एरिया पर इतने का प्रेशर लग रहा है तो टोटल लोड कितना हो जाएगा, this area into this pressure, this area into pressure, load, total load आ गया। अब हमने इसको x मान लिया तो ये 0.5 ये 0.5 ये हो गया x प्लस वन। अब x अगर ऊपर की लेंथ लोगे तो नीचे की लेंथ मिल जाएगी, अगर x ऊपर की चौड़ाई लोगे तो नीचे की चौड़ाई मिल जाएगी। तो two plus one three, one plus one two, इन दोनों की मल्टीप्लाई किया, एरिया आ गया, एरिया से लोड को डिवाइड कर दिया, स्ट्रेस आ गई या प्रेशर आ गया। हाँ कन्वेंशनल में हेल्पफुल है, बिल्कुल क्लियर है। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल, रिपीटिशन इज द की। कुछ सवालों को आप जितनी बार करोगे, बार बार करोगे उतना अच्छा है, क्योंकि एग्जाम में अगर आपने एक सवाल या एक टाइप के सवाल कई बार कर रखे हैं तो एग्जाम में सोचने में समय नहीं लगता। जितनी स्पीड से आप यहाँ सवाल कर पा रहे हैं उतनी ही स्पीड से एग्जाम में भी कर पाएंगे, बट एक्यूरेसी का ध्यान रखना है, एक्यूरेसी का ध्यान रखना है, ठीक है। If an angular distortion of one by three hundred is allowed between column seven point five meter apart, दो कॉलम है आपके पास, एक कॉलम ये है और एक ये दूसरा कॉलम था और इनके बीच की डिस्टेंस दे रखी है 7.5 मीटर। एंगुलर डिस्टॉर्शन कब होता है? एंगुलर डिस्टॉर्शन तब होता है जब एक कॉलम दूसरे के रेस्पेक्ट में क्या कर जाए, डिफरेंशियली सेटल्ड हो जाए। तो दिस एंगल थीटा, ठीक है, और आपसे ये सेटलमेंट यहां पर पूछा होगा S, what is the corresponding value of differential settlement, ठीक है। तो ये तो आप लोग कितनी बार करते आ रहे हैं, एस बराबर एल इंटू थीटा, तो 7.5 इंटू थीटा हो जाएगा, ठीक है। थीटा कितना दिया है, one upon three hundred, one by three hundred, तो ये मीटर में आएगा, तो इसको हजार से मल्टीप्लाई कर देना, एम एम में आ जाएगा, पच्चीस या पिछहत्तर, तो ट्वेंटी फाइव एम एम आ रहा होगा, twenty five M M should be the answer, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, अगला सवाल, rise of water table in cohesionless soils up to ground surface reduces the net ultimate bearing capacity approximated by। तो वाटर टेबल जब ग्राउंड तक आती थी तो डायरेक्ट रिजल्ट आपको क्लास में प्रूफ करवाया हुआ है कि 50% तक रिड्यूस हो जाती है बेयरिंग कैपेसिटी, 50%, है ना। अगला सवाल पढ़िए और कीजिए। अब वुडन पाइल इज, हाँ बिल्कुल सही कुमार आशीष, हाँ बिल्कुल सही, वाटर टेबल करेक्शन फैक्टर लगाते थे। तनिष्का जी का आंसर आ रहा है सिक्सटी पॉइंट सिक्स सिक्स और शैलेंद्र का आ रहा है one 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 triple one, okay बहुत बढ़िया। अब wooden pile is being driven with a drop hammer weighing twenty kilo newton, तो वेट दे रखा है आपको, चलो छोड़ो मैं डायरेक्ट पहले फॉर्मूला लिख रहा हूँ। The load carrying capacity of the pile as per engineering news formula, तो जो फॉर्मूला होता था वो होता था W H upon factor of safety into S plus C.
ठीक है, एस प्लस सी, जहां पर W क्या है वेट, एच क्या है हाइट, फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना लेकर चलते हैं सिक्स, एस क्या है सेटलमेंट, सी क्या है कांस्टेंट, ठीक है, सी क्या है कांस्टेंट। तो सारी वैल्यूज आपको दे रखी हैं। हैमर का वेट आपको दे रखा है ट्वेंटी किलो न्यूटन, तो आपका आंसर किस में आएगा, किलो न्यूटन में ही आएगा। Having a free fall of one metre, H की वैल्यू वन मीटर दे रखी है, इसको आपने किस में रखना है, सेंटीमीटर में रखना है, ये वैल्यू भी सेंटीमीटर में आएंगी। The penetration in the last below is five M M, तो इसको सेंटीमीटर में कर लीजिएगा, जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। और सी की वैल्यू कितनी होती है सेंटीमीटर में, two point five, two point five. Factor of safety is fix, that is six. क्या बात है अमित गुप्ता जी, बहुत बढ़िया, याद करने का सही तरीका है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू सिक्स रख देना, ये पाँच एम एम यानी कि जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। सी की वैल्यू टू पॉइंट फाइव हो जाएगी सेंटीमीटर में, एच की वैल्यू एक मीटर यानी कि हंड्रेड सेंटीमीटर हो जाएगा। डब्ल्यू को जिस यूनिट में रखोगे क्यू की वैल्यू उसी यूनिट में आएगी, ठीक है। तो आंसर जो आएगा, निशा जी आंसर ए नहीं है बेटा, answer is D, answer is D, triple one point one, triple one point one, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत यहां तक? चलिए अगला सवाल, contact pressure for a rigid footing. एक रिजिड फुटिंग है आपके पास, ठीक है, तो सेटलमेंट तो सेम होगा और क्ले पर है ये, ठीक है, क्ले पर है। तो अगर ये सैंड पर होता तो एस फॉर इस, ठीक है, सैंड पर इस तरीके का बनता था, स्माइली बोलते थे, एस से सैंड, एस से smiley, rigid footing on clay, ठीक है। तो यहां पर क्या कर देते थे, इसका उल्टा कर दो इस तरीके का, तो आपका जो क्या होता था ये सेंटर पर मिनिमम और एजेस पर मैक्सिमम। तो पहले कहाँ पूछा है, पहले इसने लिखा है एज और सेंटर लिखा है बाद में, तो एज पर मैक्सिमम और सेंटर पर मिनिमम। आंसर क्या हो जाएगा, सी, आंसर इज सी। बिल्कुल सही बात। In rigid settlement is same whereas in flexible pressure is same, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये थ्योरी वाली क्लास में इनको प्रॉपर टेक्निक से आपको ये सारे बनाकर दिखाए गए हैं, समझाए गए हैं। जो लोग भूल गए वो थ्योरी वाली क्लासेस को फॉलो कर सकते हैं। और सॉइल की थ्योरी बहुत डिटेल में एजू फॉर टेक पर भी पर ही पढ़ाई हुई है। मैराथन वाली क्लासेस का जो फोल्डर है उसमें आपको सॉइल की क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है, बिल्कुल। सेटलमेंट यूनिफॉर्म होगा क्योंकि रिजिड है तो हर जगह सेटलमेंट सेम होगा, ठीक है। स्लैब एक्शन होगा, स्लैब एक्शन। अगला सवाल, किले लाइक नॉट खिले। <laughs> सही है। चलिए अगला सवाल, इंटरव्यूअर्स का पसंदीदा सवाल है जनरली ये। The diameter of enlarged bore or bulb for under reamed piles used in expansive soil is generally taken as, ठीक है, कितना होता है इसका? अगर ये डायामीटर फाइव ले लें तो ये डायामीटर जो डी होता है वो कितना होता है, दो से तीन गुना होता है, two to three times five, ठीक है। और स्पेसिंग कितनी होती है लगभग लगभग डेढ़ गुना। <laughs> निर्मल कह रहे हैं कल प्रांशु ने बोला था आईपीएल देखते हैं लास्ट का पांच ओवर, तो आज बच्चे उसको फॉलो करते हुए। <laughs> बेटा बस ये ये फॉलो मत करो, बाकी चीज़ें फॉलो कर लो। चलिए अगला सवाल, बाकी चीज़ें फॉलो करो फिर इसे भी कर लेना। Next question, a 30 centimetre diameter friction pile, diameter दे रखा है 30 सेंटीमीटर यानी कि 0.3 metre, is embedded into 10 metre, length दे रखी है आपको 10 metre, in a homogeneous consolidated deposit, unit cohesion C आपको दे रखा है, clay and pile shaft is 4 ton per metre square and adhesion factor alpha दे रखा है 0.7। The safe load for factor of safety, factor of safety आपको दे रखा है 2.5, तो लोड आपसे पूछा है कितना होगा।
ठीक है, कितना होगा? तो भैया बड़ा सिंपल सा फंडा है, ये अगर आपके पास पाइल फाउंडेशन है तो इसका सरफेस एरिया क्या होगा, पाई डी एल। इसका सरफेस एरिया क्या होगा, pi D L, two pi R कह लो या पाई डी एल। इसको आप क्या करेंगे, कोहेसन से मल्टीप्लाई करेंगे तो alpha into C net cohesion, क्योंकि कोहेसन जो लगता है वो सेम मेटेरियल के बीच में लगता है, बट यहाँ पर क्ले का मतलब सॉइल अलग है और पाइल का मेटेरियल अलग है, तो अल्फा इंटू सी, ठीक है। तो ये एक तरीके से स्ट्रेस हो गई और ये तरीके से एरिया हो गया, ये आ गया लोड। इस लोड को आप क्या कर देंगे, फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड कर देंगे, तो आपके पास सेफ सेफ लोड आ जाएगा। तो भूल जाओ तो ये फॉर्मूला बनाने का तरीका है, फॉर्मूला बनाने का तरीका है, ठीक है। नहीं तो याद रखो, नहीं तो याद रखो कि P बराबर क्या होता है, alpha alpha C into surface area, और सेफ लोड निकालना है तो इसे क्या कर देंगे, फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड कर देंगे। तो आंसर आप सभी का बिल्कुल सही आ रहा है, सारी वैल्यूज पुट करने के बाद में सी ऑप्शन आ रहा होगा 10.55, वेरी गुड। किसी को कोई दिक्कत इसमें? अगला सवाल, सैलन जी इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है, आप केवल आंसर लिख दो वही काफी है। रिपीटेड क्वेश्चन हो गया क्या? Question is repeated. Soil pressure distribution below a rigid footing on the surface of a cohesive soil. तो हमने कहा देखा था, सेंटर पर मिनिमम था और एजेस पर मैक्सिमम था, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा क्या? ए हो जाएगा। तो ये देखिएगा, rigid footing, rigid footing on granular soil, rigid footing and clay soil. तो रिजिड फुटिंग है तो आपका जो सेटलमेंट होगा वो हर जगह पर सेम होगा। सेटलमेंट क्या होगा हर जगह पर, सेटलमेंट बिल्कुल सेम, लेकिन प्रेशर क्या करेगा, वेरी करेगा, ठीक है। तो ये वाला हम लोग इसका फायदा उठाते हैं, ठीक है। आरसीएसएस कर लो, आरसीएसएस रिजिड फुटिंग क्ले पर, ठीक, नहीं आरसी नहीं, आरएसएस ही होगा, आरएसएस से याद कर लो इसको।
चाहे तो पी आर एस एस से भी कर सकते हो। प्रेशर रिजिड फुटिंग सैंड पर स्माइली, ये बनेगा, तो क्ले का ये हो गया। अब यहाँ पर देखो फ्लेक्सिबल फुटिंग, जैसे आप ना आप चप्पल पहनकर जा रहे हो और पैर के नीचे एक पत्थर आ गया, तो क्या होता है, जो चप्पल है वो फ्लेक्सिबल है, तो क्या हो जाएगी, वो डिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो फ्लेक्सिबल फुटिंग के केस में क्या होता है, प्रेशर यूनिफॉर्म हो जाता है, लेकिन प्रेशर को यूनिफॉर्म करने के लिए सेटलमेंट चेंज हो जाता है। अब आप क्या करते हैं, इसको क्रॉस कर देते हैं, इसको यहां ले जाओ और इसको यहां ले जाओ, ठीक है, इसको यहां ले जाओ, इस तरीके से आपको बताया हुआ है, इस तरीके से आपको इसको बताया हुआ है, ठीक है। तो रिजिड फुटिंग का क्ले के ऊपर प्रेशर के लिए जो डायग्राम बनता है वो फ्लेक्सिबल फुटिंग का सेटलमेंट के लिए बनता है ग्रेनुलर पर, और यहाँ पर रिजिड का ग्रेनुलर पर जो बनता है वो फ्लेक्सिबल का क्ले पर बनता है। जैसे मर्जी वैसे याद कर लो, याद तो करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। और सबसे अच्छा है कि डायरेक्टली याद करो, डायरेक्टली याद करो, हाँ, S for sand, S for smiley, उससे सारे बन जाते हैं। चलिए कीजिए सवाल को, और याद तभी होगा जब इसको आप जो आपको बोल रहे हैं एक नोटबुक बनानी है अपने क्वेश्चंस के लिए, उस नोटबुक में आप इनको लिख लें, ठीक है, नहीं तो भूलते रहेंगे। A group of 9 pile foundations 12 meter long and 250 mm in diameter is arranged in a square form in clay having undrained shear strength of 30 kilonewton per meter square. Neglecting bearing at top of the piles and taking adhesion factor alpha is itna ultimate capacity of all piles in, in individual action. तो बेसिकली यहाँ पर क्या पूछा है, ultimate capacity of all piles in individual action. तो ये तो आसान हो गया हमारे लिए, एक को निकालो और कितनी है, 9 है, 9 से मल्टीप्लाई कर दो। तो अभी आपको बताया था क्या था, alpha C A S, A S क्या है सरफेस एरिया, ए सी क्या है कोहेसन, अल्फा क्या है एडेशन फैक्टर, और इसको नंबर ऑफ पाइल से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल कैपेसिटी आ जाएगी ग्रुप की, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अल्फा दिया हुआ है कितना, 0.9, सी की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है 30 kilo newton per metre square, A S कितना हो जाएगा pi D L, pi D L, L आपको दे रखा है 12 मीटर, डायमीटर दे रखा है 250 mm यानी कि 0.25 मीटर, ठीक है। पाई की वैल्यू आपको मालूम ही है, ठीक है, डी मालूम है, एल मालूम है, एन की वैल्यू 9 है, रख दो आंसर आ जाएगा। कितना आ रहा है, बी आ रहा है, बी आ रहा है सभी का, ठीक है, बी आ रहा है, वेरी गुड, समझ गए, कुछ करना ही नहीं है इसमें। अल्फा सी से सरफेस एरिया को मल्टीप्लाई करो और एन टाइम्स कर दो, surface area pi D L, pi D L. अगला सवाल, अगला सवाल कीजिए बेटा। सी की वैल्यू पंद्रह क्यों लोगे सम्यक? सी की वैल्यू थर्टी, शियर स्ट्रेंथ दे रखा है, अनड्रेन्ड शियर स्ट्रेंथ। बेटा शियर स्ट्रेंथ क्या होता था? Sigma bar tan phi plus C, C. तो क्ले के लिए टाउ किसके बराबर होता है? सी के, डायरेक्टली कोहेशन दिया है। वो पंद्रह तब होता जब अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ दी होती। बालक अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ थोड़ा ना दी है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ थोड़ा ना दी है, समझ रहे हैं? Negative skin friction on pile under vertical compressive load are downwards and reduces the load carrying capacity of the pile. बिल्कुल सही, आप सभी का आंसर बिल्कुल सही है, answer is B, very good. अगला question, the intensity of vertical stress of depth Z below a concentrated load Q by Boussinesq equation. तो बॉसिनेस्क इक्वेशन के थ्रू सिग्मा z बराबर क्या होता था? ये होता था आपके पास three Q upon two pi Z square into one upon one plus R by Z का स्क्वायर और इस पूरे की पावर फाइव बाई टू, यही होता था क्या? लेकिन कहाँ क्या रहा है? The intensity of vertical stress of depth Z below a concentrated load, concentrated load के नीचे, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो। आर की वैल्यू जीरो रखूंगा तो ये वैल्यू जीरो, ये पूरा फैक्टर वन हो जाएगा और सिग्मा जेड बन जाएगा आपके पास R is equal to zero के लिए three Q upon two pi Z square. इसको आप लिख सकते हो Boussinesq factor K B, Boussinesq factor K B into Q upon Z square, यही तो हो सकता है। इस के वी की वैल्यू आती थी zero point four seven seven five, four seven seven five, ठीक है। थ्री अपॉन टू पाई करना है और कुछ नहीं करना। इसको आप रफली जीरो पॉइंट फोर एट भी कर सकते हो, रफली कितना कर सकते हो? जीरो पॉइंट फोर एट भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या रहेगा? सी हो जाएगा क्या?
Zero point four seven seven five Q upon Z square, या आप इसको sigma Z is equals to zero point four eight Q upon Z square भी लिख सकते हो। हाँ, वन पॉइंट फाइव टू पे के बी और के डब्ल्यू इक्वल होते हैं, ठीक है। और अप्रोक्सीमेशन करना चाहो तो इसे जीरो पॉइंट फाइव भी कर सकते हो, मतलब रफ रफ आंसर के लिए फटाफट अगर करना हो तो, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, अगला सवाल, अगला सवाल। हाँ रट्टा मार लिया, बहुत बढ़िया काम किया है, यही करना है, रट्टा मार रट्टा मार, ठीक है, रट्टा ही मारना है। जितना ज़्यादा याद कर सकते हो उतना एडवांटेज है एग्जाम में, उतना एडवांटेज है। टाइम जो है बहुत इंपॉर्टेंट, क्रूशियल है। A concentrated load of 50 kilonewton acts vertically at a point on the soil surface. A concentrated load of 50 kilonewton acts vertically at a point on the soil surface. If Boussinesq equation is applied for computation of stress, then the ratio of vertical stresses at depth of 3 meter and 5 meter respectively vertically below the point of application. अभी हमने देखा पिछले ही फॉर्मूले में कि अगर r की वैल्यू जीरो हो तो sigma z was inversely proportional to z square, inversely proportional to z square, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये 25 अपॉन, तो रेशियो कितना हो जाएगा 25 अपॉन नाइन हो जाएगा क्या, 25 अपॉन नाइन बिल्कुल है ना, इनवर्स रहेगा 25 अपॉन नाइन, तो नौ या सत्ताईस लगभग लगभग तीन के बराबर होगा, वो एक ही ऑप्शन है जो कि डी है। अगला सवाल, अगला सवाल, next question. A concentrated load of 40 kilonewton is applied vertically on a level ground surface. The vertical stress intensity at 2 meter depth below the point of application of load will be. ठीक है, तो सिग्मा जेड अभी हमने पढ़ा था, अगर मैं रफ कैलकुलेशन ले लूं क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लोज आंसर नहीं है, तो 0.5 Q upon Z square, तो 0.5 40 अपॉन जेड स्क्वायर, तो 2 स्क्वायर 4, तो लगभग लगभग फाइव के आसपास आंसर आएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा आपका, है ना। और अप्रोक्सीमेटली भी कर लोगे तो अभी कोई दिक्कत नहीं, zero point four seven seven था, zero point four seven seven five था, तो फोर पॉइंट सेवन सेवन फाइव हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रज्ञा जी काहे पीछे पड़ गई हैं मेघा जी के, हैं? रटने और लर्न करने में उनका मतलब है कि कुछ चीज़ें रटनी होती हैं एज इट इज़, वही कुछ जान कर चलो कुछ मान कर चलो। रटने से मतलब है एज इट इज़ याद कर लो, लर्न करने का मतलब है उनका कि उसको प्रॉपर कॉन्सेप्ट के साथ समझना है। अगर प्रॉपर कॉन्सेप्ट के साथ सीखा है तो लर्न किया है, और नहीं तो सीधे सीधे रट लिया, मतलब नहीं पता लेकिन रट लिया, ये उनके कहने का मतलब है, ठीक है। धन्यवाद गोहिल जी, धन्यवाद। चलिए अगला सवाल। A 25 kilonewton point load acts on the surface of an infinite elastic medium. The vertical pressure intensity in kilonewton per meter square at a point 6 meter below and 4 meter away. अब फंस गए आप, कोई बात नहीं अमित गुप्ता जी, आपकी मजबूरी हम समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए अब तो भैया पूरा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा आपको, पूरा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, लेकिन इसका मैं एक ट्रिक दे रहा हूं आपको। Three Q upon two pi Z square into one upon one plus R by Z का स्क्वायर और इस पूरे की पावर फाइव बाई टू। आप क्या करो, इसे पूरा सॉल्व मत करो, आप इसे क्या करो, पूरा सॉल्व मत करो। आप ये समझ लो कि जब सिग्मा जेड अगर मुझे मैक्सिमम चाहिए, सिग्मा जेड मैक्सिमम, देखो r is equal to zero पर अगर मैं r is equal to zero रखूंगा, ठीक है, तो ये टर्म मिनिमम होगी जिससे ये मैक्सिमम मिल जाएगी, तो ये हो जाएगी zero point four eight Q upon Z square. पहला मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट कर लो, पहले आप क्या कर लो, मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट कर लो। तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, zero point four eight into Q, Q कितना भैया आपका twenty five kilo newton, twenty five kilo newton upon Z square. Z कितना दिया हुआ है at a point six metre below, तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स। तो पहले ये वैल्यू निकाल के बताओ कितनी आ रही है, जीरो पॉइंट वन थ्री टू आ रही है क्या?
Zero point one three two kilo newton per metre square. अब आप ये समझ सकते हो कि ये मैक्सिमम स्ट्रेस है तो एक्चुअल स्ट्रेस इससे कम ही होगी, ज्यादा तो होनी हो नहीं सकती। एक्चुअल स्ट्रेस इससे कम ही होगी, ज्यादा तो हो नहीं सकती। और सबसे छोटा ऑप्शन क्या है, यही है डी। तो आपको यहाँ पर एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, नहीं तो आप खुद समझ जाओ एग्जाम में अगर आप एग्जैक्ट कैलकुलेट करोगे तो पहले तो ये आर बाई जेड, फिर इसका स्क्वायर, फिर इसकी power five by two, without calculator आप कर ही नहीं सकते एग्जाम में, विदाउट कैलकुलेटर। प्रांशु से पूछना पड़ेगा वो कर सकता है क्या, ठीक है चलो आप नहीं कर सकते है ना, अभी तक तो मैं यही कह सकता हूँ कि मुश्किल पड़ेगा, अभी तक मैं यही कह सकता हूँ कि मुश्किल पड़ेगा, बाकी अगर कर सकते हो तो देख लीजिएगा। हम्म तो ये हो जाएगा। तो इस तरीके से कर लेंगे तो, इस तरीके से कर लेंगे तो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पावर फाइव बाई टू है ना, फिर यहाँ है तो ये, ये इस तरीके से बिना कैल्सी के क्या क्या बात है तनिष्का जी ना, बिना कैल्सी के क्या कितना आया बेटा। चलो पावर फाइव बाई, देखो पावर फिर वही है कि यहाँ पर करेंगे ना हम इसको तो वन प्लस ये हो जाएगा आपके पास, इसको सॉल्व करना भी होगा तो आप ऐसे करोगे कि जेड है तो ये हो जाएगा thirty six upon twenty five plus thirty six की पावर फाइव बाई टू, तो ये तो ठीक है, थर्टी सिक्स का अंडर रूट सिक्स हो जाएगा, सिक्स की पावर फाइव हो जाएगी, और ये पच्चीस और छत्तीस कितना हो गया, पच्चीस पचपन सात सिक्सटी वन, सिक्सटी वन को फिर आप अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी एट मान, सिक्सटी फोर मान लो, अट्ठू बट्टू चौंसठ, तो ये हो जाएगा सिक्स बाई एट, ये हो जाएगा आपके पास सिक्स बाई एट की पावर फाइव, इसको आप लिख सकते हो सिक्स बाई एट की पावर फाइव, ठीक है, सिक्स बाई एट की पावर फाइव, दो से काट दो, दो तिया छः, दो चौक आठ, तीन बटे चार की पाँच, थ्री अपॉन फोर की पावर फाइव आ जाएगा, ठीक है। ये तो ये जो पूरा ब्रैकेट के अंदर था उसे आप लिख सकते हो अप्रोक्सीमेटली थ्री अपॉन फोर की पावर फाइव, ठीक है। अब आप इसे करोगे अगर सॉल्व तो क्या करोगे आप, इसे इसे लिख लो आप जीरो पॉइंट फोर एट को चलो जीरो पॉइंट फाइव लिख लो, क्यू अपॉन जेड स्क्वायर, ये हो जाएगा तीन तिया नौ तिया सत, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी गुणा तीन, और ये हो जाएगा चार चौक सोलह चौका चौंसठ, दो सौ छप्पन गुणा चार, ठीक है, दो सौ छप्पन गुणा चार। अब इसे चलो अस्सी मान लो, इसे काटा ये बीस हो गया, ये बीस हो गया, तो बीस तिया साठ, साठ का आधा ये हो गया तीस, तीस बटे दो सौ छप्पन, ठीक है, इसे मान लो दो सौ पचपन, तीस बटे दो सौ पचपन, तीस बटे दो सौ पचपन, पाँच से काट दो, ठीक है, छः बटे इक्यावन, इसको पचास मान लो, जीरो पॉइंट थ्री नहीं आ रहा है, नहीं छः बटे पाँच आ रहा है ना, पच six upon fifty, six upon fifty, ठीक है, तो आ गया लो, ठीक है भैया, विदाउट कैलकुलेटर कर दिया मैंने, ठीक है, चलो फाइनली, ठीक है, सिक्स अपॉन फिफ्टी आ गया तो वो आपका यही आ रहा है, सिक्स अपॉन फिफ्टी देख लो आप, जीरो पॉइंट वन, तो फिर पाँच एकम पाँच, और उसके बाद तो आप कर लोगे, पॉइंट वन आ गया मतलब ठीक है, ठीक है, कर सकते हैं। हालांकि मुझे अपनी कैलकुलेशन पर ज़रा भरोसा कम रहता है, इसलिए मैं अवॉइड करता हूँ, ठीक है, बट लेकिन अब ये तनिष्का ने बोला सर कर लिया मैंने बिना कैलकुलेटर, तो मैंने कहा फिर तो मैं भी ट्राई कर सकता हूँ, फिर तो मैं, हाँ पाँच मिनट लग रहे हैं सॉल्व करने में, लेकिन मैंने दोनों तरीके बता दिए ना, मैंने दोनों तरीके बता दिए, डायरेक्ट भी बता दिया और ये भी दिखा दिया कि ये कैलकुलेशन आप करोगे भी तो कैसे करोगे। अगर ये कैलकुलेशन करनी भी होगी तो यही तरीका है कि ऐसा करके आप इसे कर सकते हो, किया जा सकता है, ठीक है, इस तरीके से। चलो खैर स्किप नहीं करना है बालक, स्किप नहीं करना, तरीका बता दिया, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल। हाँ कैलकुलेशन वीक नहीं है, एक्चुअल में कैलकुलेशन की प्रैक्टिस नहीं रहती हम लोगों की, सबसे बड़ी दिक्कत ही है। हम लोग क्योंकि खुद से तो सवाल करते ही नहीं है कि बिना कैलकुलेटर के करें, वही है जल्दी जल्दी टाइम इतना होता नहीं है तो कैलकुलेटर की हैबिट पड़ जाती है, तो वही है भैया। बेटा सिक्स अपॉन फिफ्टी था, सिक्स अपॉन फिफ्टी, ठीक है, सिक्सटी अपॉन फाइव कुछ होता तो आपका पॉइंट थ्री आता, वो सही है। In a given flow net if the number of flow channels are two, N F कितना है आपके पास, टू दिया हुआ है, एन एफ दिया हुआ है two, number of flow channels and number of potential drop दिया हुआ है आपके पास एट, तो शेप फैक्टर कितना होता है, N F upon N D तो होता है, तो टू अपॉन एट कितना रहेगा, वन अपॉन फोर यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव। यहाँ से एक तुक्का निकालने का भी तरीका बता रहा हूँ, ये कभी कभी काम कर जाता है कि जब दो ही नंबर आपके पास गिवन होते हैं, जब दो ही नंबर गिवन होते हैं तो जनरली आप उन दो नंबर में या तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, उन दोनों नंबर को ऐड कर सकते हो, दोनों नंबर का डिफरेंस निकाल सकते हो, दोनों नंबर को डिवाइड कर सकते हो। इसके अलावा कुछ होता है कि दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करके अंडर रूट कर सकते हो, एवरेज कर सकते हो, ठीक है। ये कुछ सिंपल ऑपरेशन होते हैं दो नंबर पर, ये तब होता है जब एग्जाम में कुछ समझ में ना आए किसी क्वेश्चन में, करना ही करना है, ठीक है, तब। अब यहाँ पर यह कि आठ बटे दो चार भी है और दो बटे आठ जीरो पॉइंट टू फाइव भी है, ठीक है। ठीक है मयंक, बिल्कुल ये प्रैक्टिस भी बिल्कुल सही है आपकी, ये प्रैक्टिस भी आपकी बिल्कुल सही है।
Seepage pressure is expressed as I Z gamma W. I Z gamma W क्या होता है? सीपेज प्रेशर, जहां आई क्या होता है? Hydraulic gradient, head loss per unit length. अगला सवाल, अगला सवाल, If the flow net of a coffer dam foundation had 6 numbers of flow channels and 16 numbers of equipotential drop, with the head of water lost during seepage being 6 meter head loss through the foundation K इतना दे रखा है meter per minute, then the seepage loss in meter cube per day per meter length of the dam। ठीक है भैया, तो Q बराबर आप जानते हैं क्या होता है, K H N F upon N D। अब आपको ये जो आंसर उसने पूछा वो मीटर क्यूब पर डे में पूछा है, मीटर क्यूब पर डे। तो जो K की वैल्यू है वो है four into ten is to power minus five metre per minute, metre per minute. H की वैल्यू कितनी दे रखी है, six metre. N F flow channel कितने हैं, सिक्स, और ड्रॉप कितने हैं, सोलह, तो सिक्स अपॉन सिक्सटीन। अब आप इसे दिन में कन्वर्ट करना है, पर एक दिन में, ठीक है। तो ये मिलेगा मीटर क्यूब पर मिनट, ये डिस्चार्ज मिलेगा मीटर क्यूब पर मिनट। तो एक दिन में कितने मिनट होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स और into sixty minute, into sixty minute, twenty four into sixty से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, मीटर क्यूब पर डे बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा, मीटर क्यूब पर डे, बस, और बाकी इसमें कुछ नहीं था। तो आंसर आ रहा है आपका twelve point nine six into ten is to power minus two, answer C आ रहा होगा, आंसर सी आ रहा होगा, ठीक है। Next question, सर अगर सीपेज डैम में से हो तो क्या करेंगे? जब सवाल आएगा तब देखेंगे क्या करेंगे। अगला सवाल, to provide safety against piping failure, to provide safety against piping failure with a factor of safety of 5, what should be the maximum permissible exit gradient for soil with specific gravity इतना and porosity of 0.35। तो आई क्रिटिकल क्या होता था? G minus one upon one plus E, E बराबर आप लिखोगे N upon one minus N, तो यही फॉर्मूला बन जाता था G minus one into one minus N, ठीक है। तो आप डायरेक्टली भी फॉर्मूला निकाल सकते हो। तो एग्जिट ग्रेडियंट क्या हो जाएगा? Critical gradient upon factor of safety, critical gradient upon factor of safety, ठीक है। तो आंसर भी आ गया आप लोगों का, बहुत बढ़िया। स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.5 माइनस 1, सीधे सीधे कर लो इसे अगर तो, तो ये रहेगा 1.5 और 1 में से 0.35 जाएगा तो कितना बचेगा? 0.65 ही बचेगा। फैक्टर ऑफ सेफ्टी कितना दे रखा है आपको? 5 का दे रखा है, तो 0.3 इंटू 0.65, ये तो आप सभी कर ही लेंगे। तो आंसर आपका बी जो आ रहा है बिल्कुल सही आ रहा है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अगला सवाल, अगला सवाल, next question. In a saturated soil deposits having a density of 20 kilonewton per meter cube, the effective normal stress on a horizontal plane at 5 meter depth क्या हो जाएगा? गामा सबमर्ज जेड हो जाएगा सीधे सीधे। इफेक्टिव स्ट्रेस कितना होता था? गामा सबमर्ज इंटू जेड। तो अगर मैं गामा सबमर्ज को या गामा डब्ल्यू को मैं 10 मान लूँ तो गामा सबमर्ज कितना हो जाएगा आपके पास? 20 माइनस 10, 22 माइनस 10 यानी कि 12, और z की वैल्यू कितनी है? 5 मीटर, तो लगभग लगभग बारह पंजे साठ, बारह पंजे साठ, आंसर इज 60। नेहा जी ने जल्दी जल्दी में आंसर गलत कर दिया, हाँ? कोई बात नहीं बच्चे, आंसर इज 60। अगला सवाल, अगला सवाल, हंड्रेड में फिफ्टी कर दो या सीधे सीधे आप गामा समर जेड लगा दो, एक ही बात है। What is the mass of the hammer in modified Proctor test? Answer is बिल्कुल सही 4.89। तनिष्का जी ने सबसे पहले आंसर दिया।
4.89 kg, आंसर इज सी। तो भैया ये सारा डेटा है, ये टेबल बना के रख लोगे आप, ठीक है। Standard Proctor test, modified Proctor test, light Indian standard जो थे, लाइट और heavy, weight of hammer, fall of hammer, number of blow, number of layers, volume of mould, ठीक है। तो छाप लीजिएगा, काम आएगा। अगला सवाल, अमित गुप्ता ने जो है एनर्जी का रेशो भी दे दिया, modified upon standard, very good. आएगा सवाल अभी आगे, ठीक है। If the weight of a hammer is 10 kilonewton and the height of drop is 2 meter, then what is the theoretical input energy? ठीक है, तो एनर्जी बराबर होता था एम जी एच। अब यहाँ पर एम जी की वैल्यू आपको सीधे सीधे 10 किलो न्यूटन दी हुई है और एच की वैल्यू दी है 2 मीटर, तो कितना हो जाएगा ये 20 किलो न्यूटन मीटर, 20। ये एक ड्रॉप में अगर ऐसे नंबर ऑफ ड्रॉप एन होंगे तो क्या कर देंगे, इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। लीजिए ये सवाल आ गया आपका favourite question. The compactive energy use in IS modified Proctor test is how many times the compactive energy use in case of IS standard Proctor test. तो मॉडिफाइड मतलब हैवी और स्टैंडर्ड मतलब लाइट। तो आंसर आपको मालूम है 4.5 आता है। करने का तरीका क्या होता है, M M one G H one N one. एक ड्रॉप में कितनी एनर्जी होती थी, एम जी एच, तो एन में कितनी होगी, इतना। इसको डिवाइड कर दोगे आप M two G H two N two, ये रेशो आ जाता है एक्स, ये रेशो जी से जी कैंसिल होएगा, दोनों में मास जो यूज़ करना है वो लिख दोगे हैमर का, अलग अलग हाइट से गिराया जा रहा है, और ये टोटल नंबर ऑफ बिलो। तो यहाँ पर आप एन वन में क्या करना है आपने, number of layer into number of layer, एक लेयर में 25 होता है, नंबर ऑफ लेयर 3 और 5 हो जाती है, ठीक है, तो उससे हो जाएगा। हाँ याद रखना, जैसा पूछा है उसके हिसाब से देना है आंसर, जैसा पूछा है उसके हिसाब से आपने आंसर देना है, ठीक है। आज का सबसे बढ़िया सवाल, हाँ सबका मल्टीप्लाई कर दो, सबका मालिक एक कर दो, <laughs> वॉल्यूम का मल्टीप्लाई मत कर देना बस।
अरे वाह, ये तो सभी सही आंसर दे रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल सही, सही जवाब, सबका आंसर सही है। सीपेज प्रेशर जो होता है वो हमेशा फ्लो के डायरेक्शन में लगता है, अपोजिट नहीं लगता है लाइक फ्रिक्शन, ठीक है। और इसी वजह से पाइपिंग होती है, क्योंकि जब पानी आता है तो पार्टिकल्स को अपने साथ लेकर जाता है, क्योंकि पार्टिकल आपको बताया था जो वाटर के पार्टिकल पर सॉइल के पार्टिकल पर फ्रिक्शन पीछे की ओर लगाएंगे, every action is equal and opposite action, तो पानी सॉइल पर आगे की ओर फ्रिक्शन लगाएगा और इसको अपने साथ लेकर जाएगा, ठीक है। सभी का आंसर बिल्कुल सही जवाब बी है, in the direction of flow. अगला सवाल, अगला सवाल, कल एनवायरनमेंट पढ़ के आइएगा फिर, ठीक है। फर्स्ट हाफ वाटर ट्रीटमेंट तक पढ़कर आइएगा कल एनवायरनमेंट का। The factor of safety with respect to friction for a soil for stability. Samyak ji क्या कर रहे हो बेटा? फ्रिक्शन के रेस्पेक्ट में पूछा, आप कोहेशन के रेस्पेक्ट में बता रहे हो, बिल्कुल सही जवाब आप सभी का answer C, tan phi upon tan phi M. Phi M क्या होता है? Mobilise friction. फ्रिक्शन का मोबिलाइजेशन का क्या मतलब होता है ये आपको समझाया हुआ है, ठीक है। फ्रिक्शन क्या करता है? अपनी वैल्यू को धीरे धीरे मोबिलाइज करता है, हंड्रेड परसेंट फ्रिक्शन को यूज नहीं करता है। अगला सवाल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा। अच्छा, ईएससी में पूछा भी गया बल्कि 2019 में। आज के लिए एनवायरनमेंट प्रिपेयर किया था, सरप्राइजिंगली सॉइल हो गया, तो मैडम कल काम आ जाएगा, क्या दिक्कत है, गलत टाइप हो गया था, कोई बात नहीं, हाँ, बिल्कुल यही करना है, हम फर्स्ट हम फर्स्ट यही करना है। यहाँ पर एक दूसरे से कॉम्पीट करो, जब तुम 100 बच्चों के बीच में कॉम्पीट नहीं कर सकते तो लाखों से क्या कॉम्पीट करोगे, तो पहले यहाँ 100 से कॉम्पीट करो, ठीक है। सबसे पहले आंसर करने की कोशिश करो, उस चक्कर में सिली मिस्टेक्स होंगी और यहीं से हमारी सिली मिस्टेक्स आइडेंटिफाई होंगी, फिर हमने उसको दूर करना है। <coughs> अब प्रज्ञा जी फर्स्ट आ रही है थोड़ी देर से, हैं? एक और हमारी UPPSC AE written qualified candidate है यहाँ पर, रामाज्ञा गुप्ता है ना, रामाज्ञा जी आप वही है ना, ठीक है। तो एक और कैंडिडेट स्टूडेंट हैं अपने यहाँ पर, इनका भी फाइनल नहीं हो पाया बट रिटर्न क्वालिफाई हुआ था। चलिए एन एक्स लगे रहिए इसी तरीके से आप, अभी तो आपका एमपी का भी एग्जाम होगा, उसमें भी काम आएगा ये सब।
An excavation is made with a vertical face in a clay soil which has cohesion इतना, गामा टी इतना, स्टेबिलिटी नंबर इतना। The maximum depth of a stable excavation will be, ठीक है, तो एस एन बराबर क्या होता था, C upon gamma H C, C upon gamma S C, ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो आप यहाँ से एच सी निकाल लेंगे, maximum depth C upon gamma S हो जाएगा, गामा एस हो जाएगा, ठीक है। तो कोहेशन दिया है, गामा दिया है, एस दिया है, फाइंड आउट कीजिए वैल्यू कितनी आ रही है, 10.6 मीटर, 10.6 मीटर आ रही है वैल्यू, बिल्कुल सही जवाब। नहीं बच्चे, ये सब तो फालतू बात है, ये ऐसे थोड़ी ना सोचा जाता है, ऐसे थोड़ी ना सोचा जाता है। अगला सवाल, an infinite slope is inclined <laughs> at angle I and has its angle of internal friction phi, the stability number Sn। तो Sn बराबर होता था tan beta minus tan phi into cos square beta. जब बीटा क्या होता था, स्लोप होता था, बीटा क्या होता था, स्लोप। यहाँ पर इन्होंने क्या कर दिया, बस बीटा को आई लिख दिया, ठीक है, बीटा को आई लिख दिया और कोई महान काम नहीं किया। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अगला सवाल, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बल्कि देखो 2020 2019 में दो दो एग्जाम में पूछा हुआ है। अनुज जी कोई बात नहीं, आपने पढ़ा तो आप पढ़ लीजिएगा, लेक्चर्स अवेलेबल हैं इनके एजो फॉर टेक पर। The radiation of radius of friction circle कितना होता था, आर साइन फाइव। वैसे बेसिकली स्मॉल are बराबर कैपिटल आर साइन फाइव हो जाता था, बट समझ जाइएगा यहाँ पर जो स्मॉल are दे रखा है वही आपको फेलियर सरफेस की जो रेडियस है वो ये are they रखी है, तो यहाँ पर जो फ्रिक्शन सर्किल की जो रेडियस होगी वो आर साइन फाइव हो जाएगी। अगला सवाल, अगला सवाल, in stability analysis of slopes factor of safety with respect to height is given by, ठीक है, तो हाइट बराबर कितना होता है, critical height upon factor of safety, ठीक है, तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी बराबर क्या रहेगा, critical height upon height, H C upon H हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अगला सवाल, in stability analysis of infinite slope for cohesionless soil the factor of safety F against sliding is given by where tau F is shear strength and tau shear. तो हम लोग टाउ को क्या चाहेंगे, फेलियर स्ट्रेस से कम करना चाहेंगे फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड करके, तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या हो जाएगा, टाउ एफ अपॉन टाउ, और यही वो फॉर्मूला होता है जहां से इस चैप्टर की शुरुआत होती है।
ठीक है, टाउ एफ अपॉन टाउ। अगला सवाल, अगला सवाल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एरिया रेशो, इस चैप्टर से सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये। सैम्पलिंग से, सैम्पलिंग ऑफ सॉइल से पूछ, पूछा जाने वाला सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। A sampling tube has an inner diameter of 80 and outer diameter of 88 mm, ठीक है। तो एरिया रेशो क्या होता था, पहली बात तो निगेटिव नहीं होता है, दो ऑप्शन वैसे ही एलिमिनेट हो जाएंगे। तो ये होता था D two square minus D one square upon, याद रखिएगा डी वन स्क्वायर, नीचे डी वन स्क्वायर आता है, ठीक है, डी वन स्क्वायर। अब यहाँ पर वो तरीका काम आएगा, 88 का स्क्वायर माइनस, तो 88 में प्लस 80 कर दो तो कितना हो जाएगा 168, और इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा 8, और अपॉन कितना हो जाएगा 80 का स्क्वायर। तो 8 से ये कैंसिल हो गया, तो 168 अपॉन 800, 800। तो यहाँ से आपको दिख रहा है आठ दूनी सोलह, जीरो पॉइंट टू समथिंग, तो आंसर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा, ठीक है। तो छोटी मगर मोटी बातें, छोटी मगर मोटी बातें हो गई, ठीक है। ये वाला सवाल केवल इसलिए लिया ताकि आपको ये डायग्राम दिख जाए, पूछा वही है इसमें। The given figure relate the design feature of samplers affecting the area ratio, area ratio. तो बेसिकली यहाँ पर ये अंदर वाला डायमीटर जहाँ से कटिंग होती है वो डी वन होता है, ये डायमीटर डी टू होता है, पीछे ये वाला डायमीटर डी थ्री होता है और ये डी फोर होता है, ठीक है, ये डी फोर होता है। तो D two square minus D one square upon D one square. हाँ शक्तिमान। <laughs> चलिए अगला सवाल, अगला सवाल। अरे ट्रिक क्या समझ में नहीं आया विजय सिंह बेटा, A square minus B square क्या होता था, A minus B into A plus B, कक्षा नौ में क्यों सिखाते थे, तो हमने A minus B into A plus B लगा दिया उसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो 88 था और 80 था, तो 80 और 8 और 80 को जोड़ के लिख दिया और उनका डिफरेंस से मल्टीप्लाई कर दिया, हो गया ट्रिक। और ट्रिक थोड़ी ना थी उसमें, फॉर्मूला था simple. During a sampling operation the drive sampler, the drive sampler is advanced 600 mm and the length of the sample recovered is 525. What is the recovery ratio? कितना हो जाएगा, 525 बटे छः सौ हो जाएगा, ठीक है। 600 mm तक सैंपल जो है वो रीच किया, बट सॉइल आपको 525 ही मिली, डिवाइड कर दीजिए तो 0.875। अगला सवाल, अरे सेशन तो कितने सारे लाने हैं, लेकिन ये क्लासेस से ही फुर्सत नहीं मिल रही, चार चार क्लासेस इसी में फंसा रह जाता हूँ पूरा दिन। Significant depth of exploration in soil is given by, तुक्के लगा रहे हो क्या? तुक्के लगा रहे हो? मेरे पास जो इसका आंसर है वो 0.2 क्यू है। श्योर तो मैं भी नहीं हूँ, बट मालूम है कि 0.2 क्यू है। आप चाहो तो गूगल बाबा की शरण में जाकर इसको आप कंफर्म कर सकते हैं। आप चाहो तो इसको स्टार मार्क कर लो, अगर डाउट हो तो इसे कंफर्म कर सकते हो, but answer is 0.2 Q, answer is 0.2 Q, ठीक है। अगला सवाल, क्योंकि भैया मैं भी सिंपल सा फंडा रखता हूँ अपना, कुछ जान के चलो कुछ मान के चलो, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है अपनी, ठीक है। पीस ऑफ माइंड सबसे पहले जरूरी है, पीस ऑफ माइंड। लीजिए चंद्र प्रताप जी ने कंफर्म कर दिया कि ट्वेंटी परसेंट ही होता है, प्रज्ञा जी भी कह रही है ट्वेंटी परसेंट ही होता है, सही दिया है, वेरी गुड। सम्यक जी समय मिलेगा तो बनाएंगे और सब्जेक्ट की मैराथन, फिलहाल इसको देखिए। तो इसका आंसर क्या होगा, ये तो सभी को आता होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख रहे हैं कितने एग्जाम में हर जगह पर लगभग पूछा गया है। और इसकी इंपॉर्टेंस समझ लीजिए, 2020 में ये सवाल तीन एग्जाम में पूछा गया है, डीएमआरसी में, इंजीनियरिंग सर्विसेज में, गुजरात में, तीन जगह पर। तो क्या होता था कि 15 प्लस 15 के ऊपर की जितनी रीडिंग होती थी उनका आधा ऐड करते थे, तो 15 plus half of N R minus 15, answer is C. चलिए <laughs> ऐसे मजे लेके पढ़ते रहिए, बस यही है। <laughs> You mean inner peace sir. <laughs> चलो, the range of N values for a very loose sand. मैं आजकल दो चीज़ें सुन रहा हूँ, ठीक है, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। विष्णु सहस्त्र, विष्णु सहस्त्र नाम करके यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा, विष्णु सहस्त्र नाम, विष्णु सहस्त्र नाम, ठीक है। तो ये आप कीजिएगा, यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा। मैं इस, इसके जो सिंगर हैं, वो जो लेडी हैं, सुब्रमण्यम करके कुछ वो है, इसमें विष्णु जी के हज़ार नेम है। लगभग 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 ये थर्टी मिनट का होता है, थर्टी मिनट का। आप बस बैठ जाओ आंखें बंद करके और इसको सुनते रहो, आपको कुछ मेडिटेशन करने की जरूरत नहीं, अपने आप मेडिटेशन हो जाएगा, ठीक है। आंखें बंद करके बैठ जाओ, इसको सुनते रहो आप, थर्टी मिनट का लगभग है और आपका बहुत ज़बरदस्त मेडिटेशन हो जाएगा अपने आप।
The range of N values for a very loose sand, ठीक है। तो टेबल याद नहीं है तो ये टेबल आप बना लीजिएगा, इसलिए ये टेबल सब मैं ले आता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। एन वैल्यू कॉम्पैक्टनेस जीरो से फोर होता है तो वेरी लूज, चार से दस है तो लूज, दस से तीस है तो मीडियम, तीस से पचास है तो डेंस, ठीक है। तो हमसे क्या पूछा है, वेरी लूज, तो वेरी लूज के लिए क्या है, जीरो से फोर, जीरो से फोर, तो जीरो पर ही वेरी लूज हो गया। लीजिए अमित गुप्ता ने सुन रखा है, ट्वेंटी फाइव मिलियन वीडियो है या व्यूज हैं, ट्वेंटी फाइव मिलियन व्यूज हैं उस पर। हाँ ठीक है, बहुत ही बेहतरीन है। राजन त्रियाल ने भी इसे देख सुन रखा है, thirty two point zero six minute, क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन है, आप लोग ज़रूर सुनिएगा उसको। मतलब जब आप उठेंगे थर्टी मिनट लगेगा माइंड की सारी थकान, सारी फटीक सब दूर हो गई। हाँ, साउथ इंडियन टेम्पल में रोज़ सुनाया जाता है, बिल्कुल, और उसका एक अलग ही एसेंट है। मध्यम जी सुन रख सुन रखा है, खूब सुनता हूँ मैं ये सब। विष्णु सहस्त्र नाम, लोग कहते हैं भगवान आते नहीं, तुम मीरा की तरह बुलाते नहीं। चलिए अगला सवाल है, mechanical stabilization requires, mechanical stabilization requires. तो मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, दो डिफरेंट प्रॉपर्टीज की नेचुरल सॉइल्स को मिला देते हैं। सबसे बड़ा ऑप्शन <laughs> थोड़ा ही बड़ा है लेकिन बड़ा है। चलिए अगला सवाल, Which type of stabilization will be best for black cotton soil? ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, भले से यहाँ पर केवल एक ही एग्जाम लिखा हो। तो ब्लैक कॉटन सॉइल के लिए हम लोग क्या करते हैं, सॉइल लाइम स्टेबलाइजेशन। ठीक है, बिल्कुल शेयर कर देंगे, सॉइल लाइम स्टेबलाइजेशन। अगला सवाल, और ये सब चीज़ें देखो साइंटिफिकली वर्क करती है, क्योंकि हमारी बॉडी जो है आपको मालूम है ये स्मॉल मॉलिक्यूल से मिलकर बनी है। और ये जो साउंड होती है ना, आपको मालूम है, आपने रेजोनेंस वर्ड सुना होगा, व्हाट इज रेजोनेंस? रेजोनेंस क्या होता है? अनुनाद। तो आप लोग ये ट्वेल्थ क्लास फिजिक्स में पढ़ते हो, और जो सुपरसोनिक जेट होते हैं उनकी वजह से क्या होती है, जो विंडो के जो गिलास होते हैं वो ब्रेक कर जाते हैं। तो आप सोचिए साउंड एनर्जी से अगर गिलासेस ब्रेक कर सकते हैं, आजकल जो ये बूफर होते हैं क्या होते हैं, उनकी धमक से किस तरीके से पूरा एटमॉस्फेयर हिलता हुआ लगता है, बॉडी में इतनी तेज आके वो हिट करती है। तो ये सर्टेन फ्रीक्वेंसी की साउंड होती है, इनसे हमारी बॉडी पर बहुत हीलिंग इफेक्ट होता है। ये सब मतलब फिजिक्स से प्रूवन है ये चीज़ें।
Lime stabilization is very effective in training. अभी देखो black cotton soil, black cotton क्या होता था, क्ले, क्ले का ही तो मिनरल है, तो ये हो गया। अगला सवाल, bitumen stabilization is suitable for, bitumen stabilization कहाँ करते हैं हम? सर यूपीआई का वैकेंसी कब आएगा? भैया हमें पंद्रह मई से पता है कि पंद्रह मई से मई एंड तक आ सकता है, फिलहाल हमें जो पता है, उसके बाद में आप वेट कीजिए जब भी आता है। Bitumen stabilization is suitable for, तो बिटुमन स्टेबलाइजेशन निर्मल बाबा तो बता देंगे आपको, ठीक है। हाँ वही जी आपको रिप्लाई किया था मैंने कल टेलीग्राम पर। निर्मल मुझे व्हाट्सएप, मुझे टेलीग्राम कर देना, मैं टेलीग्राम पे तुम्हें सेंड कर दूंगा, व्हाट्सएप कर देना, बता दूंगा, लिंक सेंड कर दूंगा, ठीक है। बिटुमन स्टेबलाइजेशन किसके लिए करते हैं? सैंडी सॉइल के लिए करते हैं, सैंडी सॉइल के लिए। और आज का अंतिम सवाल, आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का last question, in a Newmark's influence chart stress distribution there are 40 concentric circle and 50 radial line. चलिए भाई जम्मू और कश्मीर दोनों आगे, अमित जी जम्मू से और वही जी कश्मीर से। <laughs> तो वन अपॉन एम एन होता था, कॉन्सेंट वन अपॉन कॉन्सेंट्रिक सर्किल, ठीक है, one upon concentric circle forty into radial line, तो कितना हो जाएगा ये zero one zero point zero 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 five, one upon forty into fifty, वही मैं सोच रहा हूँ। तो वन डिवाइडेड बाई, ठीक था, zero point zero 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 five था, सही तो था, zero point zero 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 five ये आएगा। ए नहीं होगा भैया, डी होगा, ए नहीं होगा, मुझे भी कंफ्यूज कर दिया, मुझे लगा फिर से मेरी कैलकुलेशन गलत हो रही है, सही तो है, डी है, ठीक है। चलिए तो अब न्यू स्टूडेंट्स के लिए हमने कहा थोड़ा बहुत प्रचार करना चाहिए, लेकिन एन में करना चाहिए, ठीक है। तो भैया ये जो नए बालक हैं नहीं जानते हो तो यहाँ से पढ़ सकते हैं हमारे बारे में थोड़ा बहुत।
और उसके बाद में पेड बैचेस का थोड़ा सा बता देते हैं कि अभी जो पेड बैचेस चल रहे हैं, विज़न बैच आपका चल रहा है। विज़न बैच में हाँ प्रमोशन भी करना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो विज़न बैच जो है वो one year theory plus question practice का बैच है, ठीक है, one year theory plus question batch है। और उस बैच को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि आपके SSC JE से लेके ESE GATE सब में बेनिफिशियल रहेगा। फ़ी केवल थ्री थाउजेंड है। उसके अलावा एक बैच आपका ESE प्री का C T Q concept through question और एक बैच आपका SSC JE मेंस का भी है, जिनकी इंडिविजुअल फ़ी थाउजेंड है। अगर आप विजन बैच लेते हैं तो वो साथ में फ्री रहेगा, है कि नहीं? हाँ नहीं अभी लाइव तो नहीं होंगे, बाद में देखेंगे, जो बाद में ऑफलाइन देखेंगे, है ना, उनके लिए। चलो ये सब तो प्रवीण सर डिज़ाइन करते हैं यार, सब प्रवीण सर बनाते हैं, ठीक है, मुझे तो आते नहीं है सब बनाने, प्रवीण सर करते हैं सारा काम। हाँ तो आपकी क्लासेस को कंडक्ट कराने में प्रवीण सर का बहुत रोल रहता है। वही यार खाली खुर्मी की, फिर खुर्मी भी है, गुप्ता एंड गुप्ता भी है, बहुत सारी किताबें हैं। ये जो यूथ की जो यही वाली बुक्स बताई है ना, ये परफेक्ट आपके सभी एग्जाम्स के लिए, क्योंकि इनमें क्या है वही क्वेश्चन हाई फ्रिक्वेंसी क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो किसी एक किताब के पीछे भागने की जरूरत नहीं है। अच्छा रविकांत जी बहुत बढ़िया। कल पर्यावरण अभियांत्रिकी, बिल्कुल मयंक जी कल पर्यावरण अभियांत्रिकी, ठीक है। जोगराज जी भेज देंगे, भेज देंगे, चिंता मत कीजिए, भेज देंगे, ठीक है। चलिए फिर अभी के लिए इतना ही, thank you all. Vision batch में मिलते हैं दस बजे, बाकी सबसे कल मिलते हैं एनवायरमेंट इंजीनियरिंग के साथ में, ठीक है। ईएससी की पीडीएफ, हाँ मैं बिल्कुल अभी वो शाम को मैं SSC JE मेंस की क्लास में लग गया, फिर मैं अभी आपको ईएससी की पीडीएफ भेज देता हूँ, चिंता मत कीजिए, अभी सेंड करता हूँ। अभी नहीं तो अब रात वाली क्लास के बाद ही सेंड करूँगा, ठीक है, रात वाली क्लास के बाद सेंड करूँगा, ग्यारह बजे वाली क्लास के बाद, ठीक है, ईएससी की पीडीएफ। तब तक आप कल का जो सब्जेक्ट है वो रिवाइज कर लो, ठीक है भाई। एसएससी प्रीवियस ईयर कर लिया, अब आप ये यूथ की यही वाली बुक लगाओ, ठीक है, यही काम आएगी आपकी। हाँ इसकी पीडीएफ सेंड कर देता हूँ, इसकी पीडीएफ अभी सेंड कर देता हूँ। और ये नेक फॉर यू बिल्कुल एंड में एंट्री मारते हुए बड़े गहन सोच विचार की मुद्रा में।
ठीक है, चलिए, Thank You.